Hello friends, welcome back to my channel. आज आपके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ आलू की खस्ता कचौड़ी की रेसिपी और इसे हम सर्व करेंगे आलू की सब्ज़ी के साथ में। इसका टेस्ट ना आपको प्रॉपर जो बाज़ार में आलू की कचौड़ी और सब्ज़ी मिलती है ना, वो आने वाला है। और जो कचौड़ी है ना, एकदम खस्ता और फुली फुली बनेंगी। कचौड़ी और सब्ज़ी ना मथुरा है, आगरा है, अलीगढ़, सभी जगह ये नाश्ता बहुत पसंद किया जाता है। आप इसे अपने घर पर ज़रूर ट्राई करना। तो यहाँ पर आपको एक बर्तन लेना है, इसमें आपको लेनी है तीन कप मैदा और यहाँ पर आपको लेना है स्वाद अनुसार नमक। थोड़ा सा नमक इसमें डाल देना और थोड़ा सा ना स्पेस बना देना। फिर यहाँ पर इसको खस्ता करने के लिए आपको इसमें डालना है घी। तो तीन चम्मच भरकर आपको इसमें घी डालना है रेगुलर स्पून से। तीन कप मैदा यानी कि तीन चम्मच घी। और यहाँ पर आपको लेना है थोड़ा सा गर्म पानी, मतलब गुनगुने से थोड़ा सा गर्म पानी। और सिंपली आप इन चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना। और अब आपको इसका डो लगाना है, वो भी आपको हल्का सा गुनगुने पानी से ही लगाना है। आप इसको ना नॉर्मली जैसे आप आटा लगाते हो रोटी या पराठे के लिए, वैसा ही आपको इसे रखना है। कचौड़ी में अच्छे से लेयर आए उसके लिए देखिए हमने इसको इकट्ठा तो कर लिया है। अब आपको इसे इस तरीके से पटकना है, इकट्ठा करना है, फिर पटकना है। तो ये वाला प्रोसेस आप कम से कम पंद्रह से बीस बार कर लेना। इससे क्या होता है ना, कचौड़ी में ना लेयर्स अच्छी आती हैं और ये डो ना बिल्कुल सॉफ्ट रहता है, जैसे आप रोटी के लिए लगाते हो ना बिल्कुल वैसे ही रहता है। तो यहाँ पर ये डो हमारा लगकर तैयार हो गया है, कोई भी क्रैक्स नहीं है, एकदम परफेक्टली सॉफ्ट डो है इस तरीके से। तो अब आप इसको एक साइड में रख देना कम से कम 10 मिनट के लिए, जिससे अच्छे से सेट हो जाएगा। और अब यहाँ पर हम बनाएंगे आलू का मसाला। एक पैन में आपको लेना है एक चम्मच ऑयल और एक चम्मच सूखा धनिया लेना। उसे ना जैसे आप अदरक कूटते हो ना, इस तरीके से कूट कर तैयार कर लेना एक चम्मच धनिए को। और फिर आप इसमें डाल के इसको हल्का सा भून लेना। फ्लेम को आपको मीडियम टू लो ही रखना है। ये जो प्रोसेस है ना इसे बनाने का, ये सेम वही प्रोसेस है जैसा कि मार्केट में बनाया जाता है। तो यही प्रोसेस से आप बनाना। हमने लिए हैं तीन बड़े उबले हुए आलू, ये इसमें डाल देते हैं। इसी के साथ में हम इसमें ड्राई मसाले ऐड करेंगे। तो आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, ज़्यादा लगे थोड़ा सा कम कर लेना, आधा चम्मच धनिया पाउडर। और इसी के साथ में आपको इसमें लेना है आमचूर पाउडर, वन थर्ड स्पून आपको लेना है। आधा चम्मच गरम मसाला आपको लेना है, वन थर्ड स्पून जीरा पाउडर आपको लेना है और एक चम्मच ले लेना आप कसूरी मेथी। इस तरीके से आप उसको हाथों पर रब करके डाल देना। साथ में इसमें जाएगा स्वाद अनुसार नमक और लास्ट में आप डालना इसमें हींग। तो चार पिंच आप इसमें हींग डाल देना।
भाई, आलू की कचौड़ी हो या दाल की कचौड़ी, हींग का फ्लेवर इसमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा रहता है, जो कि अच्छा लगता है। अब यहाँ पर ना आप चाहे तो ये भाजी मैशर ले लेना, चाहे तो जिससे आप रायता चलाते हैं वो ले लेना। आपको इसे अच्छे से मैश करना है, वरना फिलिंग में ना दिक्कत होगी, कचौड़ी फट सकती है। पर एक बात का ध्यान रखना, आलूओं को ना आप कद्दूकस मत करना, इसी तरीके से मैश करके अच्छे से तैयार करना। चाहे आप स्पून से इसको, किसी करछी से इसको मैश कर सकते हैं, बट मैश करना। और ये इतने ही आलू में ना आपकी ट्वेंटी फाइव कचौड़ियाँ तो आराम से बन जाएँगी, क्योंकि आलू का मसाला ना कचौड़ी में कम लगता है। तो यहाँ पर हमने इसको अच्छे से मैश कर दिया है और अब बस आपको लास्ट में गैस बंद करने से पहले यहाँ पर डाल देना सौंफ। लास्ट में डालना ताकि खुशबू अच्छी आती है। तो आधा चम्मच पिसा हुआ हमने सौंफ पाउडर डाल दिया है, उसे हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो इसे टोटल बनने में चार से पाँच मिनट तो लग ही जाते हैं। तो यहाँ पर ये आलू का मसाला अच्छे से बनकर तैयार हो गया है। अभी ऐसा दिख रहा है ना, इसे ठंडा होने देना, बिल्कुल ये अच्छे से सेट हो जाता है। अभी जैसे आपको ये लूज़ दिख रहा है ना, ये ठंडा होने पर आराम से सेट हो जाता है। तो यहाँ पर हम इसे एक अलग प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं और फिर हम इसे पूरी तरह से ठंडा होने देंगे। तो जब तक ये हो रहा है तब तक हम सब्ज़ी की तैयारी कर लेते हैं। तो हमने लिए हैं चार बड़े उबले हुए आलू और यहाँ पर हमने थोड़ा सा अदरक लिया जिसे हमने फाइन चॉप कर लिया है और यहाँ पर दो हरी मिर्च ली है जिसे हमने थोड़ा सा थिक कट किया है। तीन बड़े टमाटर रफली कट किए हुए हमने लिए हैं और यहाँ पर बारह से पंद्रह आप लेना काली मिर्च के दाने, पाँच से छः आपको लेनी है लौंग और इसे भी ना आपको दरदरा कूट कर तैयार करना है। जैसे आप अदरक कूटते हो ना वैसे इसे कूट कर तैयार करना है, बट ध्यान रखना ये ना इस तरीके से तैयार होता है, थोड़ा सा ये दिखना भी चाहिए, बिल्कुल पाउडर नहीं करना है, दरदरा रखना है। तो ये चीज़ें हमने तैयार कर ली हैं। अब कढ़ाई में आपको लेना है ऑयल। तो आपको तीन बड़े चम्मच ऑयल लेने हैं और रेगुलर स्पून से सिक्स स्पून ऑयल हो जाएगा। तो यहाँ पर पहले हम इसे गर्म होने देते हैं। इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच जीरा और इसी के साथ में आपको इसमें लेने हैं तेज़पत्ता। तो तीन से चार तेज़पत्ता ले लेना, इसे आप इस तरीके से इसमें तोड़ के डाल देना। फ्लेम को ना आप लो रखना। अब यहाँ पर डाल देना जो अदरक हमने कट करके रखा है। कई लोगों को अदरक पसंद नहीं होता है तो वो इसे स्किप कर सकते हैं। वैसे जैसे ऑयल में फ्राई हो जाता है ना तो इसके कच्चेपन का टेस्ट आता नहीं है, पर ये आपकी चॉइस है। दो पिंच हींग हमने डाल दिया अभी इसमें और लो फ्लेम पर हम इसको भून लेंगे।
और यहाँ पर ये भुनकर तैयार हो गया है। अब इसमें डालेंगे हम हल्दी पाउडर। तो आधा चम्मच हमने लिया है हल्दी पाउडर। इसे हल्का सा मिक्स करना और जो टमाटर हमने रफली कट करके लिए हैं, वो इसमें डाल देते हैं। देखिए, यहाँ पर हमने टमाटर को रफली कट क्यों किया है? टमाटर थोड़ा सा आपको इसमें दिखाना भी है, एकदम बारीक कट करोगे ना तो अच्छा भी नहीं लगेगा और टमाटर दिखेगा भी नहीं। और अब यहाँ पर आपको टमाटर को तब तक पकाना है जब तक कि ऑयल इससे अलग नहीं हो जाता। और टमाटर को इस तरीके से पकाना है कि वो इस तरीके से दिखना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए ऑयल इससे सेपरेट हो गया है, टमाटर अच्छे से पक गया है और वो इस तरीके से इतना पीसेस दिख रहे हैं इसके। देखिए वैसे जो मार्केट में कचौड़ी के साथ में सब्ज़ी बनती है, उसमें कभी भी अनियन नहीं डाला जाता है। बट फिर भी यदि आपको अनियन डालना है तो फिर आप टमाटर से पहले डाल सकते हैं। अब यहाँ पर जो लौंग और काली मिर्च को हमने कूट के रखा था, वो इसमें डाल दिया है। साथ में हरी मिर्च इसमें डाल देते हैं। मिक्स कर लेते हैं इसे भी। कई लोगों को ये भी डाउट रहता है कि हमने जितने इसमें ये काली मिर्च और लौंग डाले हैं, टेस्ट इसका बहुत ज़्यादा आएगा अच्छा नहीं लगेगा। मार्केट में ऐसे ही किया जाता है और टेस्ट इतना कुछ बहुत ज़्यादा नहीं हो जाता है इसमें, ठीक रहता है। तो यहाँ पर ये हमने उबले हुए इसमें आलू डाल दिए हैं। आलूओं को हमने ना हल्का सा मैश किया था। फिर भी यदि आपको आलू के कुछ बड़े टुकड़े लगते हैं तो उसे आप इस तरीके से हल्का सा मैश कर सकते हैं, ताकि थोड़ा बहुत आलू भी दिखना चाहिए। वैसे तरी वाली सब्ज़ी बनती है, पर थोड़ा सा आलू दिखना चाहिए। इसमें हम डालेंगे पानी। पानी आपको अच्छे अमाउंट में डालना है तो कम से कम आप इसमें चार से पाँच ग्लास तक पानी डालना। और अब यहाँ पर आपको इसमें नमक डालना है। तो यहाँ पर जितना आप सब्ज़ी बना रहे हैं उस हिसाब से इसमें डालें स्वाद अनुसार नमक। इसे आप मिक्स कर लेना और अब आप इसको ढककर पकाना। तो कम से कम पंद्रह मिनट तक तो पकाना, मीडियम टू लो फ्लेम पर। और यहाँ पर ना आप कोई एक छोटा सा पैन, कढ़ाई या कुछ भी ले लेना, उसमें आपको एक चम्मच बेसन डालना है और उसे आपको हल्का सा भूनना है। यानी कि बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, जैसे कि आप लड्डू वगैरह बनाने के लिए करते हो, बट कलर चेंज हो जाना चाहिए। कच्चा मत रखना, टेस्ट ख़राब कर देगा। तो हल्का सा, बहुत हल्का सा ब्राउन कलर आना चाहिए। बेसन एक चम्मच ही लेना, ये फूल कर ज़्यादा हो जाता है। बेसन बेसिकली क्या काम करता है, ये जो सब्ज़ी की ग्रेवी होती है ना, उसकी थिकनेस को बढ़ाता है। वरना आप इस सब्ज़ी को कितना ही पकाए ना, वो वाली थिकनेस नहीं आएगी जब तक आप बेसन नहीं डालेंगे। और बेसन हमेशा भून कर डालना। तो यहाँ पर पंद्रह मिनट हो गए हैं। अब इसके ऊपर डाल देते हैं हम ये बेसन।
और इसमें जाएगा ये एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच इसमें जाएगा आमचूर पाउडर, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा ना आप इसमें रेगुलर लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। और यहाँ पर आधा चम्मच गरम मसाला और जीरा पाउडर आधा चम्मच और एक चम्मच कसूरी मेथी इस तरीके से रब करके आप इसमें डाल देना। यहाँ पर ना लेना हींग चार से पाँच पिंच और इसमें डाल देना आप ये थोड़ा सा गर्म पानी। पाँच सात मिनट के लिए आप इसको एक साइड में रख देना। यहाँ पर जो भी मसाले हमने इसमें डाले हैं ना, उसे ना आप अच्छे से मिक्स कर लेना। और फिर जैसे जैसे ये सब्ज़ी पकेगी ना, इसकी आप खुशबू देखना और जो टेस्ट आता है ना, देखिए मसाले रेगुलर हैं, सभी के घर में ये वाले मसाले अवेलेबल होते हैं, बट जो बनाने का तरीका रहता है ना, उसी से आप मार्केट वाली सब्ज़ी बना सकते हो। वो मसाले डालने के बाद में मीडियम टू लो फ्लेम पर आप इसको पाँच से सात मिनट तक होने देना। देखिए ज़रूरी नहीं है कि आप सब्ज़ी को बीस मिनट ही घड़ी से लगाकर पकाएं, बीस का पच्चीस भी हो जाए ना तो भी कोई दिक्कत नहीं है। ये आलू की तरी वाली सब्ज़ी ना धीमी गैस पर जितना पकती है ना, टेस्ट उतना ही अच्छा आता है। तो यहाँ पर ऑयल आपको सरफेस पर दिख रहा है, सब्ज़ी अच्छे से हो गई है। और ये लास्ट में डालेंगे हम इसमें हींग का पानी। वो जो हींग वाली खुशबू रहती है ना आलू की सब्ज़ी में, यही प्रोसेस है, इसीलिए हींग की खुशबू अलग से और अच्छी आती है। हरा धनिया हमने इसमें लास्ट में डाल दिया है, मिक्स कर लेते हैं इसे। तो यहाँ पर तैयार हो गई है हमारी कचौड़ी स्पेशल आलू की सब्ज़ी। इसे आलू का झोल भी कहा जाता है। एकदम परफेक्ट बना है। अब बना लेते हैं कचौड़ी। तो यहाँ पर ना आप इसमें डालना baking soda, one third spoon आप इसमें बेकिंग सोडा डाल देना। ये बहुत बड़ा सीक्रेट है जो कोई नहीं बताता। और थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल देना और आप इसे ना मिक्स कर लेना। अच्छा, आप ना ये बिल्कुल नहीं सोचना कि इसमें सोडे का टेस्ट आएगा, अच्छा टेस्ट नहीं आएगा, कोई टेस्ट नहीं आता ऐसा। मार्केट में तो इसे ज़्यादा अमाउंट में डाला जाता है। और ये जो बेकिंग सोडा वाला प्रोसेस है ना, ये दाल की कचौड़ी के साथ में भी फॉलो होता है, आलू के साथ में भी फॉलो होता है। और जो सोडा वगैरह है ना, कभी डो में नहीं मिलाया जाता है, जो भी फिलिंग होती है हमेशा उसमें डाला जाता है। तो ये सारी ना वैसी चीज़ें हैं जो खुद मुझे पता चला है बाहर जाके, और एकदम परफेक्ट रेसिपी बनती है। और इस डो को भी ना बनाने से पहले और आठ से दस बार आप इस तरीके से कर लेना। इससे क्या होता है, जब कचौड़ी तोड़ते हो ना तो वो लेयर्स निकलती हैं और एकदम परफेक्ट सॉफ्ट डो लगकर तैयार हुआ है। आप इसमें से एक पेड़े बराबर तोड़ लेना और सिंपली आपको इस तरीके से फिंगर्स और थंब की हेल्प से इसे इस तरीके से करना है। बीच में ना ये थोड़ा सा थिक रहता है।
इसी तरीके से और फिर हम इसमें थोड़ा सा ये आलू का मसाला लगाएँगे। देखिए, रेगुलर में जैसे आप बनाते हो ना, जब आप मैदा की कचौड़ी बनाते हो, जो मार्केट वाले, उसमें भी आलू का मसाला कम होता है और इसमें भी आप बहुत ज़्यादा मत करना, वरना वो अपने वेट की वजह से नहीं फूल पाएगी। और मसाला जैसे मैं बता रही हूँ ना, ऐसे बनाओगे ना तो इक्वली मसाला रहता है। इसे आप अच्छे से बंद कर देना और बिना बेले भी आप इस तरीके से इसको कर सकते हैं। बीच में थोड़ा सा थिक रहता है और यहाँ पर ये देखिए, आप चाहें तो ऐसे करके भी कर सकते हैं और ये एक बनकर तैयार हो गई है। और इसी तरीके से मैं आपको एक और बता देती हूँ, आपको इस तरीके से डो लेना है। जैसे आप रोटी के लिए लेते हो ना, उससे आपको थोड़ा सा कम ही लेना है। और सिंपली इस तरीके से आपको बीच में स्पेस बनाना है और ये इस तरीके से इसमें आपको थोड़ा सा मसाला लगाना है और सिंपली आपको इसे अच्छे से बंद करना है। मान लीजिए आप इसे ना, जैसे मैं बना रही हूँ, हाथ से ही ऐसे नहीं बना पा रहे हैं, आप इसको बेल के बनाना चाहते हैं ना तो बिल्कुल आप बेल के बना सकते हैं, बट ना आप इसको ना बीच से मत बेलना, किनारे से बेलना आप इसको, वरना आप ऐसे बना सकते हैं तो बिल्कुल ऐसे ही बना सकते हैं। तो यहाँ पर हमने लिया है कढ़ाई में ऑयल, थोड़ा सा डो डाल के चेक करते हैं। डालते ही ना हल्के हल्के से बबल्स बनने चाहिए। ये देखिए, यदि ऑयल गर्म होगा तो सारी मेहनत ख़राब हो जाएगी। ऑयल मीडियम गर्म भी होगा ना तो भी मेहनत ख़राब हो जाएगी। फ्लेम बिल्कुल लो, डालते ही हल्के हल्के से बबल्स बनेंगे और स्टार्टिंग में ना ये बेस में बैठ जाएगी कचौड़ी और धीरे धीरे अपने आप ही, आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, अपने आप ही कचौड़ी फूल कर ऊपर आएगी। वैसे आगे मैं आपको एक और टिप बता दूंगी जिससे कचौड़ी ना भी फूलने वाली होगी ना तो भी फूल जाती है। तो कोई भी डाउट मत रखना, पेशेंस बहुत चाहिए, बट जो रिज़ल्ट आता है ना बहुत अच्छा आता है। और यहाँ पर ना एक बात का और ध्यान रखना, कई लोगों को डाउट लगता है कि बेकिंग सोडा हो या बेकिंग पाउडर हो एक ही चीज़ होती है, तो आपके पास ना हो तो फिर आप इसमें बेकिंग पाउडर डाल लें, वो बिल्कुल मत करना, कचौड़ी खस्ता नहीं होगी। धीमे धीमे कचौड़ी ऊपर आ गई अपने आप। चाहे तो एक प्रोसेस और कर सकते हैं, स्पून लेना, इस तरीके से ये जो गर्म ऑयल रहता है, बहुत ज़्यादा गर्म ये नहीं होता है, और आप इसके ऊपर ऑयल डालते जाना, कचौड़ी और फूल जाती है, जल्दी फूल जाती है। अब ये बीच में ना स्पेस है थोड़ा सा, तो इसमें मैं एक कचौड़ी और इसमें डाल देती हूँ। और यहाँ पर ये देखिए कचौड़ी अपने आप अच्छे से फूल रही है और ये वाले भी अपने आप ही फूल कर ऊपर आएगी। और आपको ये पूरा काम लो फ्लेम पर ही करना है। और जैसे ये हल्का सा सिक जाए ना दोनों ही साइड से, तब आप भले ही फ्लेम को थोड़ा सा बढ़ा सकते हो, बट तब तक फ्लेम को बिल्कुल लो रखना।
और एक साथ जितनी कचौड़ी आ जाए उतनी डाल देना। अभी इसमें एक का स्पेस और था तो मैंने एक और डाल दी है। तो यहाँ पर ये कचौड़ियाँ देखिए, फ़र्स्ट बैच है, एकदम अच्छे से फूला फूला बन रहा है। और ये देखिए दूसरी साइड से भी इसका थोड़ा सा कलर चेंज हो गया है। और बीच बीच में पलटते हुए, ये थोड़ा सा मैं आपको ना फास्ट फॉरवर्ड में दिखा रही हूँ, इसलिए आपको इतनी जल्दी जल्दी बबल्स दिख रहे होंगे। बाकी बहुत आराम से इसको सीखने देना। तो यहाँ पर ये और भी कलर इसका चेंज हो गया है। सारी कचौड़ियाँ फूली हैं, कोई भी कचौड़ी ऑयल एब्जॉर्ब नहीं करती है, भले ही वो लो फ्लेम पर सिकती है। ध्यान रखना, जितनी भी चीज़ें मैंने बताई हैं, पर बनाना ज़रूर, एकदम परफेक्ट रेसिपी बनकर तैयार हो गई। और आपको कुछ भी कंफ्यूजन होना आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो यहाँ पर हमारी पहली खस्ता कचौड़ी निकल के आ गई है और इसी तरीके से हम बाकी और भी कचौड़ी बना लेंगे। सेकंड बैच डालते वक्त ध्यान रखना, फ्लेम बिल्कुल लो। और यदि आपको लगे ऑयल का टेम्परेचर ज़्यादा है, वो कैसे पता चलेगा? कचौड़ी डालते ही ना उस पर ज़्यादा बबल्स आ जाएँगे। तवा फ्लेम को थोड़ी देर के लिए बंद कर देना और फिर आप बाकी की कचौड़ियाँ इसमें डालना। तो यहाँ पर ये हमारा सेकंड बैच भी आप देख सकते हैं, एकदम फुली फुली खस्ता कचौड़ी बन रही हैं। तो अब आप भी अपने घर पर आलू की खस्ता कचौड़ी बना सकते हैं, जिसको दाल की पसंद नहीं है वो आलू की बना सकते हैं। और हमने जितनी भी कचौड़ियाँ बनाई थी ना, सभी एकदम बढ़िया से फूली फूली और खस्ता कचौड़ी बनी थी। आप ना अपने घर पर कचौड़ी बना कर देखिए, आप, आपको मार्केट से ज़्यादा अपने घर पर बनी कचौड़ी लगेगी। तो यहाँ पर ये हमारी और भी कचौड़ियाँ बनकर तैयार हो गई हैं। अब कचौड़ियाँ बन गई हैं तो ये भी चेक कर लेते हैं कितनी खस्ता है। एकदम खस्ता मसाला इक्वली लगा हुआ। और जितनी भी कचौड़ियाँ बनी है ना, सभी ऐसी बनी है। आप इसे अपने घर पर ज़रूर ट्राई करना, इसका टेस्ट आपको बहुत पसंद आएगा। इसे सर्व करने के कई तरीके हैं, लोग इसे अपनी पसंद से खाते हैं। ऐसे आपने कचौड़ी में होल किया और इसमें डाल दिया आपने ये गर्मा गर्म आलू का झोल। और आप चाहें तो इसके ऊपर थोड़ा सा ये रायता, ये भी होता है, और चाहें तो थोड़ा सा दही भी लोग इसके साथ में लेते हैं। तो यहाँ पर ये एक तरीका तैयार है। और चाहे तो सिंपली आप इस तरीके से सर्व करके इसको खा सकते हैं। आप इसे अपने घर पर ज़रूर ट्राई करिएगा। और यदि आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक करना मत भूलना, शेयर करना आप अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ में, कमेंट करके ज़रूर बताना रेसिपी आपको कैसी लगी। Thank you.